वेल आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि hdfc bank का new atm pin कैसे बनाएं। मैंने अपना अकाउंट बैंक ब्रांच से ओपन कराया था, तो जो मुझे welcome kit मिला था उस welcome kit में ये डेबिट कार्ड एंड ये एटीएम पिन मिल गया था। अब इस एटीएम पिन के थ्रू एक नया एटीएम पिन हम कैसे क्रिएट कर सकते हैं वही आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। अगर आपको ये एटीएम पिन नहीं मिला है तो ओटीपी के थ्रू आपका new atm pin बनेगा, तो उसका प्रोसेस कुछ अलग है। फिलहाल के लिए हम इस एटीएम पिन के थ्रू एक नया एटीएम पिन क्रिएट करेंगे। तो वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, अगर वीडियो आपको जरा सा भी हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं इस लिफाफे को ओपन करके दिखा देता हूँ कि हमारा एटीएम पिन कहाँ है। तो यहाँ पर कटिंग दिया गया है, तो चलिए इसको यहाँ, यहाँ से कट कर लेते हैं। तो हमने इसको कट कर लिया, अब हम इसको ओपन करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारा एटीएम पिन है 2459। अब इस एटीएम पिन को और इस एटीएम कार्ड को लेकर हम चलते हैं एटीएम मशीन पे। आपको hdfc bank के किसी भी एटीएम मशीन पर आ जाना है और अपने डेबिट कार्ड को मशीन के अंदर कुछ इस प्रकार से आपको लगा देना है। आप जैसे अपने एटीएम कार्ड को मशीन के अंदर लगा देंगे उसके बाद ट्रांजैक्शन प्रोसेड होगा, तो आपको कुछ समय तक वेट करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना लैंग्वेज सिलेक्ट करना है, तो जो लैंग्वेज आपको सूटेबल पड़ता है तो आप यहाँ पर अपना लैंग्वेज सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर इंग्लिश सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब जैसे ही आप अपना लैंग्वेज सिलेक्ट कर लेंगे तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, पहला होगा मेन मेन्यू और दूसरा होगा सेट your pin. तो आपको मेन मेन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। आप जैसे ही मेन मेन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे उसके बाद यहाँ पर कई सारे ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। तो आपको यहाँ पर देखेंगे लिखा होगा चेंज योर atm pin, तो आपको चेंज योर atm pin पे क्लिक कर देना है। आप जैसे ही चेंज योर atm pin पे क्लिक कर देंगे तो जो आपके लिफाफे में एटीएम पिन मिला है 4 डिजिट का, वो एटीएम पिन आपको यहाँ पर फिल कर देना है। तो चलिए मैं अपने एटीएम पिन को यहाँ पर फिल कर देता हूँ। आप जैसे ही एटीएम पिन फिल कर देंगे यहाँ पर आप एक न्यू एटीएम पिन क्रिएट कर सकते हैं 4 डिजिट का, जो आपको याद रहे, जो आप बनाना चाहते हैं। तो आपको यहाँ पर 4 डिजिट का एटीएम पिन यहाँ पर टाइप कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर 4 डिजिट का एटीएम पिन यहाँ पर टाइप कर देता हूँ एक न्यू। जैसे ही आप अपना एटीएम पिन यहाँ पर टाइप कर देंगे उसके बाद re enter your 4 digit ATM pin, जो आप बना रहे हैं न्यू एटीएम पिन वही री एंटर करना है, वही सेम एटीएम पिन आपको यहाँ पर फिर से दोबारा टाइप कर देना है। तो चलिए मैं अपना एटीएम पिन यहाँ पर दोबारा टाइप कर देता हूँ। आप जैसे ही new ATM pin re enter करेंगे तो उसके बाद ट्रांजैक्शन प्रोसेड होगा और आपका न्यू एटीएम पिन क्रिएट हो जाएगा। इस एटीएम पिन का यूज करके आप एटीएम के सारे ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, जैसे मनी विड्रॉ कर सकते हैं, बैलेंस चेक कर सकते हैं, मिनी स्टेटमेंट निकाल सकते हैं। इस प्रोसेस को अप्लाई करके आप hdfc bank का न्यू एटीएम पिन क्रिएट कर सकते हैं। इसके बाद भी अगर आपका कोई क्वेश्चन है या फिर आपको कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं आपका हेल्प जरूर करूंगा। वीडियो एंड तक देखने के लिए आपका धन्यवाद।